अगर आपने CHS का एग्जाम दिया था 2024 में और आपके मन में ये सवाल है कि सब कब एडमिशन चालू होगा, क्या प्रोसेस होगा, रिजल्ट कब आएगा और उसके बाद मुझे क्या करना होगा, कैसे एडमिशन प्रक्रिया होगी, तो ये वीडियो लास्ट तक देखना, सारा कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। नमस्कार, मेरा नाम है आशुतोष राय, मैं एक CHS अलुमनाई हूं और कई सालों से अलग अलग एग्जाम्स के लिए बच्चों को गाइड कर रहा हूं। आपके सामने इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि CHS का जो एग्जाम आपका हुआ है उसका पहले तो आपके सामने कब रिजल्ट आएगा और रिजल्ट के बाद की प्रक्रिया क्या होने वाली है, जिससे आपको ध्यानपूर्वक सुननी चाहिए। देखिए, सबसे पहले आप बीएचयू ऑनलाइन के वेबसाइट पे जाएंगे तो उसके बुलेटिन में ही यह बात लिखी है क्या कि रिजल्ट जो होगा वो आपके सामने कब आएगा। रिजल्ट आपके सामने 5 जून को आएगा, ठीक है। तो जल्द ही आपके सामने रिजल्ट आने वाला है। जब रिजल्ट आएगा तो उसमें आपके मार्क्स लिखे होते हैं कि आपका इतना नंबर आया है, ठीक है। जैसे जितना भी सही होगा उसके बेसिस पे, फाइनल आंसर की के बेसिस पे आपका मार्क्स लिखा होगा और कैटेगरी लिखा होगा जिस कैटेगरी से आप बिलोंग करते होंगे, ठीक है। रिजल्ट आने के बाद आपको ध्यान देना है क्या बाबू, counselling के बारे में। हर क्लास के लिए अलग अलग counselling डेट है। जैसे इलेवेंथ के लिए इक्कीस जून है मैथ्स का, बायोलॉजी इलेवेंथ के लिए बाईस जून है और इलेवेंथ आर्ट्स के लिए चौबीस जून है और इलेवेंथ कॉमर्स के लिए पच्चीस जून है, नाइन्थ के लिए छब्बीस जून है और इलेवेंथ के लिए कि, कितना जून है, फिर से इलेवेंथ के लिए पेड सीट के लिए पांच जुलाई है, ठीक है। अब ये counselling का डेट है, इस डेट को आपको Varanasi में Central Hindu Boys School में आना होता है, ठीक है ना। बाकी गर्ल्स वालों का गर्ल्स में counselling होता है, बॉयज वालों का बॉयज में होता है, ठीक है। तो जैसे अगर आप नाइन्थ में पढ़ते हैं तो आपको अगर आपने रिजल्ट आया, ठीक है, तो रिजल्ट में मान लीजिए आपका नंबर आ गया कुछ भी, ठीक है, जैसे दो सौ इक्कीस, दो सौ चौबीस कुछ भी नंबर आया, ठीक है। अब आपका नंबर आ गया, ठीक है, तो आप ये छब्बीस जून को आपको Varanasi आना नहीं है। छब्बीस जून से पहले एक लिस्ट निकलेगी, ठीक है, जो हम लोग बताएंगे इस चैनल पे, उसके लिए चैनल सब्सक्राइब करके रखना है आपको, ठीक है, जिसमें बताया जाएगा कि इस कैटेगरी का बच्चा अगर इससे ज्यादा नंबर पाया है तो वो counselling में आया, अगर इससे ज्यादा आया है तो वो counselling में आए, समझ रहे हैं। जैसे वो बुलाएंगे कि दो सौ के ऊपर जितने बच्चे हैं जनरल कैटेगरी के वो counselling में आ जाए। तो अगर आपका दो सौ से ऊपर होगा तो आप छब्बीस जून को सारे डॉक्यूमेंट्स लेके Varanasi के Central Hindu Boys School में आ जाइएगा। टाइमिंग वगैरह सारी चीजें हम लोग तब बता देंगे, कब आना है, कैसे आना है, क्या डॉक्यूमेंट्स लाना है, सारी चीजें बता देंगे, ठीक है। तो ये counselling प्रक्रिया है कि पहले आपका रिजल्ट निकलेगा, फिर आपका एक merit list निकलेगा कि इतने नंबर के ऊपर वाले को कॉलिंग होगी। अब यह भी कंफर्म नहीं जिनको बुलाएगा उनका एडमिशन ही हो जाएगा, समझ रहे हो, क्योंकि दस सीट होती है, बुलाया जाता है पचास बच्चों को और ऊपर से जो जो दस बच्चे जो बचते गए उनका एडमिशन होता है, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि आपको बुला दिया गया तो एडमिशन ही हो जाएगा, इस बात का भी ध्यान रखना है, ठीक है ना। बहुत सारे आपको लोग फेक इंफॉर्मेशन देंगे, मैं खुद CHS से पढ़ा हूं, मैंने वो counselling कराई है, मुझे पता है कैसे होती है और सालों से वैसे ही होती आ रही है, ठीक है। वहां मैं अक्सर जाता हूँ, अभी इस, इस सेशन भी हम लोग वहाँ रहेंगे मौजूद। वहां मेरे पढ़ाए हुए टीचर्स जो हम मतलब मुझे जो पढ़ाए हैं, मेरे पढ़ाए हुए नहीं, मैंने जिनसे पढ़ा है वो टीचर्स ही counselling कराते हैं अक्सर, ठीक है ना। तो वहां मिल जाते हैं अक्सर, वो वही सेम प्रोसेस है, ठीक है ना। हमने टीचर्स इस साल भी बात करी तो उन्होंने बताया कि बाबू सेम प्रोसेस ही है जो पिछले साल भी था, कोई बदलाव नहीं है, ठीक है।
तो आप रिजल्ट का वेट करिए, रिजल्ट के बाद merit list का वेट करिए। बाकी रिजल्ट आने के बाद मैं आपको एक अमूमन एक आइडिया दे दूंगा कि आपका कितना स्कोर जाएगा merit list किस कैटेगरी के लिए, जिसके लिए आप प्रिपेयर हो सकते हैं माइंड से, ठीक है। तो ये रही आपका रिजल्ट और सारी चीज के रिलेटेड इंफॉर्मेशन। कोई मन में डाउट है, कोई भी सवाल है, कमेंट बॉक्स में छोड़ जाइए। और 2025 वालों तैयारी अगर करना चाहते हो तो अभी सीट थाम के एकदम सीट बेल्ट लगा लो, एकदम थाम के बैठ जाओ, क्योंकि आपके लिए बहुत बड़े बड़े सरप्राइजेज वेट कर रहे हैं और जल्दी इसी चैनल पे आएगा, ठीक है। तो आप अपने छोटे भाई बहनों तक ये चैनल को शेयर करिए, जो पिछले साल तक क्लास सेवेंथ में थे अब एट्थ में आए हैं, उनको बताइए कि CHS शिक्षा पे इतनी बेहतरीन पढ़ाई होती है, ठीक है। All the best, love you बच्चों, जल्द ही मिलेंगे।